केवल दो दिन में शैम्पू में दो बूंद डालकर लगाओ, दस गुना तेज़ी से भयंकर लंबे घने बाल पाओ, वो भी इतनी गारंटी के साथ। बताएगा नहीं कोई ये तरीका, लेकिन आज आप ज़रूर जान लें। और लास्ट में जो चीज़ हम मिलाने वाले हैं, उसे मिलाना तो बिल्कुल भी ना भूलना। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Roganusar में एक बहुत ही खास और बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ। सबसे पहले आपको लेना है दोस्तों इस नुस्खे को बनाने के लिए चीनी। अगर छोटे दाने की चीनी है तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर थोड़े बड़े दाने की चीनी है तब भी चल जाएगा। ध्यान रखना है, आपको बिल्कुल ये नहीं सोचना है कि चीनी का यूज़ क्या करना है। ये नुस्खा हंड्रेड परसेंट सीक्रेट है और बालों पर जिसने भी इसका यूज़ किया है, बालों से जुड़ी समस्याएँ उनकी खत्म हो गई हैं, क्योंकि बालों पर इसको यूज़ करने का तरीका ही एकदम बेहतरीन है। अगर आप इसका यूज़ अपने बालों पर सही तरीके से करते हैं तो आपके बाल बहुत ही तेज़ी से लंबे और घने होंगे। लेकिन जैसे जैसे आपको हम वीडियो में बता रहे हैं, उसी तरीके से आपको यूज़ करना है अपने बालों पर इस नुस्खे का। चीनी में कई तरह के विटामिन होते हैं, आयरन होता है और साथ ही साथ इसमें कुछ ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो आपके बालों के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। लेकिन आपको बहुत ज़्यादा इसके पोषक तत्वों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आगे जिस तरह से हम इसको बनाएँगे, इसकी पोषक तत्वों की ज़रूरत ही नहीं पड़ने वाली है आपको। केवल चीनी की जो खासियत है उसकी ज़रूरत पड़ने वाली है दोस्तों। केवल आपको एक चम्मच ले लेना है और इसे थोड़ा सा बारीक कर लेना है, बहुत बारीक नहीं, हल्का सा। देख सकते हैं आप, हमने इसे थोड़ा सा दरदरा कर दिया है, बहुत ज़्यादा बारीक आपको नहीं करना है, हल्का सा बारीक करके भी आप इसका यूज कर सकती हैं। एक चम्मच हमने लिया है, जब आप इसे थोड़ा सा बारीक कर देंगे तो ये दो, ये आसानी से दो चम्मच या तीन चम्मच हो जाएगा। इतना सा केवल आपको यूज करना है अपने बालों पर। तो वीडियो बहुत ही खास है, इसलिए आप ध्यान से इसे समझिए और जैसे जैसे हम तरीका बताएंगे उस तरह से आप यूज करिएगा। इसके बाद हमने यहाँ पर एक पाउच शैम्पू ले लिया है बालों पर लगाने के लिए। अगर आपके बालों में दो चम्मच या तीन चम्मच जितना भी आपके बालों पर शैम्पू लगता हो, या फिर पाउच में जैसे आप लगाती हो, या फिर बड़ा आपके पास डिब्बा हो उसमें से आप शैम्पू को यूज करती हो, तो अपने बालों के अनुसार आपको शैम्पू को निकाल कर जो हमने चीनी इसमें रखा है कटोरी में, उसमें आपको इसे डाल लेना है और इसे आपको अच्छे से मिला लेना है। बहुत ज़्यादा देर तक ध्यान रखना है आपको, इसे मिलाने के बाद तुरंत ही अपने बालों पर अप्लाई करना है दोस्तों, क्योंकि अगर इसे आप ऐसे ही छोड़ देंगे तो चीनी पिघल जाएगा और चीनी का आप बेनिफिट्स नहीं ले पाएंगे। तो ऐसे में जब आप इसे अच्छे से तुरंत मिलाएं और फटाफट आपको बालों पर इसे यूज करना है, लेकिन इसके साथ में आपको कुछ और चीज़ों को ऐड करना होगा। वो है दोस्तों विटामिन ई कैप्सूल। ये कैप्सूल आपको मेडिकल शॉप पे आसानी से मिल जाएगा, नहीं मिलता है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप आसानी से वहाँ से भी परचेज कर सकती हैं। दोस्तों इस नुस्खे की सबसे खास बात यह है कि अगर आप इसका यूज करेंगे अपने बालों पर तो आपके बालों से रूसी की समस्या खत्म हो जाएगी। साथ ही साथ आपके बालों में न्यूट्रिएंट्स भी मिलेंगे, जिससे आपके बालों की लंबाई बढ़ेगी।
और इसके अलावा अगर आपके बाल ऐसे में सफ़ेद हो रहे हैं तो ऐसे में भी ये नुस्खा बहुत ही कारगर है। केवल एक विटामिन कैप्सूल आपको इस नुस्खे में यूज करना है दोस्तों। इसे आपको लेकर इसमें आपको कट लगा लेना है, इसे काट के इसके अंदर का जो जो जेल है, जो ऑयल है इसके अंदर, उसे आपको निकाल लेना है, क्योंकि इसी में सारे न्यूट्रिएंट्स हैं। इसका यूज जब अपने बालों पर करेंगे तो आपके स्कैल्प की ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगी, जिससे आपके बालों की Growth में मदद मिलेगी। इसे मिलाकर आपको यूज करना है फटाफट। हमारा नुस्खा बिल्कुल बनकर रेडी है, तो चलिए अब जान लेते हैं इसे लगाना कैसे है, यूज कैसे करना है। दोस्तों, सप्ताह में आपको केवल एक से दो दिन इसको यूज करना है, और वो भी नहाने से पहले। दोस्तों, नहाने से पहले आपको इसे यूज करना है। इसमें आप थोड़ा सा पानी भी मिलाकर यूज कर सकते हैं, लेकिन पानी की कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, आप ऐसे भी इसका यूज कर सकती हैं। दोस्तों, जब आपको इसे लगाना हो तो अपने स्कैल्प पर पहले लगाकर अंगुलियों के पोर से हल्के हाथ से स्कैल्प में इसे रगड़िएगा, ताकि जो चीनी के बारीक कण है उससे रूसी में रगड़ हो और रूसी आसानी से स्कैल्प से निकल जाए। और उसके बाद अपने बालों की लेंथ पर लगाकर आपको अच्छे से शैम्पू से वॉश कर लेना है। ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा दबाव से आपको अंगुलियों को नहीं रगड़ना है, हल्की अंगुलियों से ही स्कैल्प पर मसाज करनी है। उसके बाद आप अच्छे से शैम्पू से वॉश कर लीजिएगा और कम से कम आपको अगर रूसी नहीं निकलता है तो हफ्ते दो हफ्ते यूज करिए, रूसी भी खत्म हो जाएगी। और आपके बाल अगर रूखे बेजान हैं तो आपके बालों की डीप कंडीशनिंग भी होगी और बालों की Growth बहुत ही अच्छी होगी। तो बालों पर यूज करिए और फिर कमेंट में जरूर बताइएगा कि आपके बालों पर कितना और कैसे फर्क पड़ा।